हेलो दोस्तों, वेलकम डू माई चैनल महक रैस्पीज, इट हल्दी, स्टे हल्दी आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक और हल्दी चीजी सैलड रैस्पी और साथ ही हम सीखेंगे घर पर ही हल्दी तरह से म्योनिस बनाना आप जब चाहे इस म्योनिस को त्यार कर सकते हैं बाहर से जो आप म्योनिस लेते हैं उसमें बहुत सारा ओईल और बहुत सारे प्रिजरवेटिव डले होते हैं जो हमारी हल्द के लिए बिल्कुल अच्छे नहीं होते तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम बनाएंगे मियोनिस, तो एक मिक्सर जार ले ले, उसमें डालें ये भीगे हुए काजू, अब इसमें फ्लेवर के लिए लैसून डाल दे, अगर आपको लैसून का फ्लेवर पसंद नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, इसके बिना भी मियोनिस बहुत ही अच् ये है सैंधा नमक, इसकी जगा आप पिंक हिमालन सॉल्ट भी ले सकते हैं, और ये है काली सरसो के बीच यानि मस्टर्ट सीट्स ये भी डाल दे, मियोनिस में जो ओल डाला जाता है, वो ओल काली सरसो से मियोनिस में रिलीज होगा, जो पूरी तरह हेल्दी है, अब इसमें डाल दे गुड का पाउडर, जो मियोनिस में अच्छा टेस्ट देगा, और मियोनिस में डलने वाला सरसो का बीच और लैसून का जो फ्लेवर है, जो टेस्ट है, उसको भी बैलेंस करेगा, अब डाल दे इसमें आदा नीमू का रस, करीबन दो चमच, और ये दो चमच पान मृची आज़स, और दे पाना का को आज़स, जो लाएंस करेगा, जो पाना का बेदा जन्हें मृच्प funktion. और ये देखे दो मिनिट में ही ये बहुत ही अच्छी सोफ्ट क्रीमी मियोनिस बनकर तयार है इसे आप दो दिन के लिए स्टोर करके रख सकते हैं फ्रिज के अंदर और ये मियोनिस को आप सैलेड में डालें या ब्रेट टोस्ट करके सैंडविच पर लगाएं जब भी आपका मन हो फ्रेश मियोनिस इस तरह से कभी भी बना के खाएं तो हैना बहुत ही असान, no preservatives, no unhealthy oil और दो मिनिट में मियोनिस घर पर ही तयार हो गई चलिए अब बनाते हैं चीजी सैलेड सैलेड बनाने के लिए मेरे पास है ये कुछ वेजटेबल्स तो एक बाउल ले उसमें डाले बारीक चौप किया हुआ खीरा बारीक कटा हुआ गाजर बारीक कटी हुई शिमला मिर्च बारीक कटा हुआ टमाटर बाईट स्वीट कोन डाल दें और ये मियोनिस जो अभी हमने फ्रेश बनाई है ये डालेंगे इसमें करीबन दो बड़े चम्मच और इसे अच्छे से मिक्स कर लें ये स्पैशल सैलेड आप अपने गेस्ट को सर्फ कर सकते हैं आपके घर में पार्टी है यह गेट टूगेधर है तो ये सैलेड आप अब इसमें टॉपिंग के लिए बारीक चॉप की हुए काली किश्मिश डाल दे आप इसकी जगा गॉल्डन किश्मिश भी ले सकते हैं अब इसे सर्फ कर लेंगे एक बाउल के अंदर ये सैलेड को आप अलग तरह से भी प्रेजेंट कर सकते हैं सब कर सकते हैं गैस को चलिए देखते हैं कैसे आप एक खीरा ले लिजे और इस खीरे को आपको बीच में से कट करना है इस तरह से और ये जो बीच का पोर्शन है इसे स्पून से निकाल दे ये दिखे इस तरह से ये बीच का पोर्शन हटा देना है एक बोट शेप आ जाएगी खीरे की और ये चीजी सैलेट इस कुकमबर बोट में फिल कर दे और ये सुन्दर कुकमबर बोट सैलेट भी बनकर तयार है इस तरह से ये सैलेट एक बड़ जरूर बना के खाएं I'm sure आपको ये सैलेट जरूर पसंद आएगा और ये रेस्पी आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट रेस्पी के साथ